दोस्तों Diamond Aviations एक ऐसी कंपनी है जो प्लेन्स बनाती है हाल ही में Diamond Aviators के मंच पर डेविड नाम की एक पाइलेट ने एक ऐसा वाक्या बताया जो सच में हरान करने वाला है डेविड ने बताया कि उन्होंने अपने Diamond DA40 प्लेन से Colorado Springs से Atlanta के लिए उडान भरी और रास्ते में उन्हें कुछ खूबसूरत बादलों का गुरुप दिखा उन्होंने उस पल को रिकॉर्ड करने के लिए अपना iPhone X फोन निकाला और प्राइविट प्लेन की विंडो से बादलों की फोटो कीचना शुरू कर दिया गलती से प्लेन में टर्बूलेंस की वज़े से उनका iPhone X विंडो के पास जाता है और तेज हवा की वज़े से वो 11,250 फिट की उचाई से नीचे गिर जाता है हैरानी की बात यह है कि अगे दिन उन्हें बता चलता है कि उनका फोन युनाइटेड स्टेट्स में अरकनेस नाम की लोकेशन दिखा रहा है वे जैसे ही वहाँ पहुचते हैं उन्हें उनका फोन धास के बीच में सही सलामत पड़ा मिलता है आईपोन एक्स की स्क्रीन में स्क्रेच तक नहीं आता यहां तक की आईपोन की बैटरी भी आसानी से चार्ज हो रही थी कुछी दिनों पहले भी ऐसी घटना हुई थी जिसमें आईपोन प्लेन से गिरने के बाद बच गया था दोस्तों के साथ हजार से एक लाग तक की कीमत में आने वाला आईपोन एक्स इतना मजबूत होता है कॉमेंट्स में हमें अपनी रह जरूर बताएं